है दोस्तों आज हमारा question है x i 2.1 से question number 1 है solve हमें solve करना 2 minus 3 upon 5 भाई यह तो fraction में यह नहीं है तो हम इसको fraction में करेंगे का लगा देंगे 1 लगा देंगे अब हमारा minus तब तक नहीं होता जब तक हमारे denominator सेम नहीं हो अगर वह 1 और 5 करना तो इसके लिए lsm लेना पड़ेगा 1 और 5 के लसम कितना आएगा भाई 5 लाएगा ठीक है हमें देखना बड़ी डिजिट क्या है 5 है भाई 1 का 5 में डिवाइड होता बिलकुल होता तो यह हमारा else नहीं होगा 1 का डिवाइड करो 5 तक 1 की टेवल 5 तक बोलो तो कितना आएगा 5 याएगा वह इंटू करते नियूम निट ओके ऐसी यहाँ देखो इसकी नीचे 1 लगा दो इसको फ्रेक्शन में रादो क्योंकि यह फ्रेक्शन में इन दोनों फिर else लेना पड़ेगा भाई अब 1 और 8 का तो 80 आएगा भाई 1 का डिवाइड करो 8 का 1 की टेवल 8 तक बोलो तो 80 आएगा इंटू 4 देखो इसका हम सेवन अपोन 8 कितना हो गया 7 और 2 9 3 8 यह हमारा अंसर हो गया ओके अब नहीं देखो हमारा 3 अपोन 5 है पलस 2 अपोन 7 है इनका तो एलसम लेना पड़ेगा क्योंकि डिनेम्ट हमारा सेम होना चाहिए अगर मैं 5 और 7 का लो अगर आप निकाल के भी देखोंगे तो 5 और 5 यह 7 सेवन जाए 7 फाइफ सेवन जाए कितना हो जाएगा 35 एलसम हमारा आगया 35 ओके अब पहला देखोंगे 3 अपोन 5 का फ्रेक्शन है तो 5 की टेवलो 35 तक भाई 7 टाइम जाएगा 5 7 जा इन्टू निमिटर 3 पलस 7 की टेवल बोलो अब दूसरा फ्रेक्शन 2 अपोन 7 है 7 की 5 वह जाएगा ओके भाई 11 और 15 है 9 अपोन 11 है मैनाज 4 अपोन 15 भाई डिनुमिटर सेम करने पड़ेगे तो एलसम लेना पड़ेगा और सिंपली है क्या एगा एलसम भाई 11 और 15 का एलसम लेंगे तो पहले 3 ची जाएगा 11 में तो जाता नहीं 35 जा 15 फिर 5 1 हो जाएगा 11 फिर है एलसम है 11 की टेबल बोलेंगे हम 165 तक तो 15 टाइम जाएगी इसका डिवाइड करके देखो तो 15 टाइम जाएगा इंटु 9 मैनस 15 का बोलेंगे तो 11 टाइम जाएगा इंटु 4 159 कितना होता 135 होता 11 4 जा 44 अपॉन 165 ठीक है 5 में से 4 गया 1 ठीक है और 13 में लेंगा 9 ठीक है हमारा अंसर हो गया, ऐसे हमारा है, अगर हम नेस्ट देखेंगे, हमारा देखो, 7 अपॉन 10 है, पलस 2 अपॉन 5 है, पलस 3 अपॉन 2 है, एलसम लेंगे तीनों का, तो 10, इसमें देखो, सब्सी बड़ी डिजिट क्या, 10 है, 5 की टेवल 10 में जाती है, बिलकुल जाती है, 2 की बोल जाती है, वह हमारा ऐसे हो जाएगा, आप निकाल के भी जाएगो, तो सेम यह होगा, 10 की टेवल बोलो जाएगा, तो भाई, 10 की देखो, तो वन टैम जाएगे, इन्टू 7, पलस है, तो फाइब की टेवल 10 तक बोलो, टू टैम, इन्टू यह वाला 2, पलस, 2 की टेवल बोलो, 5 इन्टू 3, तो 7 अंजा 7, 2 तू जा 4, और 5 तू जा 15 अपॉन 10, देखो 15, 19 हो जाएगा, 19 और 7, 26 अपॉन 10 हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, अब देखो यह मिक्स फरेक्शन में है, इसको पहले सिंपल में करे, 2 तू जा 6 और 2, 8, 8 अपॉन क्या हो जाएगा, 3 प 6 की टेबल बोलो, 3 की टेबल बोलो, 6 तक 2 टैम इन्टू 8, पलस 2 की टेबल बोलो, 3 इन्टू 7, भाई, 8 तू जा 16, पलस 7, 3 जा 21, अपॉन 6, जैको 6 वन 7, यह 3 अपॉन 6 यह हमारा आंसर हो गया, ऐसी अगर हम यहाँ देखेंगे, तो 8 तू जा 16, 17, 17 अपॉन 2, मैनस 8 तू जा 24, 4, 5 कितना होता, 29 अपॉन 8, बाई, डिजेट 8 है, बड़ी तो 2 की टेबल जाती, तो 8 हमारा एल समोगे, 2 की टेबल बोलो, 4 टक, इन्टू 17, मैनस 4 का बोलो, 1 इन्टू 29, 17, 4 जा कितना होता, 68, ओके, और 29 वन जा 29, अपॉन 8, 8, 18 में से 9 गया, 9, यहां बच्चा 5, 5 म टूगे, 3, अपॉन 8, ओके, इस डंचन को सॉल्व कर सकते हैं आराम से,